हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ पूजा। पूजा की kitchen में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। आज मैं आपके साथ बेसन और कम सामान से स्वादिष्ट मिठाई बनाकर तैयार करेंगे। अगर मेरी रेसिपी पसंद आती है तो नीचे लाइक का बटन है, उसे क्लिक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मेरी वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा, जब भी पता चलेगा मैं आपके लिए कितनी मेहनत करती हूँ। और बनाना शुरू करते हैं फ्रेंड्स। इसे बनाने के लिए मैंने ये बेसन लिया है, इसे मैंने छान लिया है। ये मैं डेढ़ कप के करीब ये बेसन ले रही हूँ। आप बेसन कोई सा भी ले सकते हैं, मोटा या पतला। इसे बनाने के लिए मैं डेढ़ कप दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ। फ़िलहाल तो मैं अभी एक कप डाल रही हूँ। इसे अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे बिल्कुल। बिल्कुल भी लम्स ना रहे इसके अंदर। इसे अच्छी तरीके से बिल्कुल फेंटना है हमें, देखिए। इसको बिल्कुल स्मूथ करना है हमें बैटर को। जो हमने आधा कप दूध बचाया था वो डालकर अच्छी तरीके से हम इसे मिक्स कर लेंगे। हमें इस तरीके का इसका बैटर बनाकर तैयार करना है, देखिए। आप इसे जब मर्ज़ी बनाकर खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी सी मिठाई बनकर तैयार हो जाती है, बहुत ही जल्दी बन जाती है मिठाई हमारी ये। मेरे बच्चों को तो बहुत ही स्वादिष्ट लगी है ये मिठाई। मेरे बच्चे कह रहे थे, मम्मा, एक बार और ज़रूर बनाना ये मिठाई। इस तरीके से देखिए हमें इसका बैटर बनाकर तैयार कर लेना है, देखिए। ये बैटर हमारा तैयार हो चुका है, अब इसे हम साइड में रख देते हैं। गैस से मैंने एक पैन चढ़ा दिया था, उसमें मैं एक कप के करीब चीनी डाल रही हूँ। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। जितनी हमने चीनी ली है उतना ही हमने पानी लेना है एक कप के करीब। इसे अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। हमें इसकी ज़्यादा गाढ़ी चाशनी बनाकर तैयार नहीं करनी है। चिपचिपी सी चाशनी बनाकर तैयार कर लेनी है हमें इसकी। ये मैं छोटी हरी इलायची डाल रही हूँ, मैं इसे खोल कर डाल रही हूँ। आप चाहो तो इसका पाउडर बनाकर भी डाल सकते हैं। मैं इसके बीज भी डाल रही हूँ और इसका छिलका भी डाल रही हूँ। इसका अच्छा सा टेस्ट आता है इसमें मिठाई के अंदर। अगर आपको इलायची का टेस्ट अच्छा नहीं लगता हो तो आप नहीं डालिएगा। मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है इलायची का टेस्ट, तो इसलिए मैं डाल रही हूँ। इसे हमें दो से तीन मिनट तक ही पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है हमें चाशनी को। ये देखिए हमारी चाशनी बनकर अच्छे से तैयार हो चुकी है। मैं आपको दिखाती हूँ किस तरीके हमें चाशनी बनाकर तैयार करनी है। देखिए, ये देखिए बिल्कुल चाशनी जो है हमारी बिल्कुल चिपचिपी ही लग रही है। ये देखिए तार नहीं बन रहा है कोई सा भी। चाशनी हमारी बिल्कुल बनकर अच्छे से तैयार हो चुकी है। अब इसे हम साइड में रख देते हैं। गैस पे मैंने कढ़ाई रख दी थी गर्म होने के लिए। इसमें हम दो चम्मच के करीब देसी घी डाल देंगे। आपके पास अगर देसी घी ना हो तो आप नॉर्मल रिफाइंड में भी बना सकते हैं। ये अच्छे से हमारा घी गर्म हो चुका है, जो हमने बैटर बनाकर तैयार कर रखा था बेसन का और दूध का। अब इसे हम डाल देते हैं और इसे अच्छी तरीके से हमें चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है।
थोड़ा सा चलाते चलाते इसके अंदर गांठें भी पड़ जाएँगी तो आप घबराइएगा नहीं। अच्छी तरीके से हमें बिल्कुल चलाते रहना है इसको। इसे हमें अच्छी तरीके से मिक्स करते ही रहना है। अगर आप इसे छोड़ देंगे, चलाएँगे नहीं तो ये नीचे से जल जाएगा हमारा बैटर। कढ़ाई ने देखिए बिल्कुल छोड़ना शुरू कर दिया है हमारे डो को। देखिए इस तरीके से हमें तैयार करना है। देखिए चलाते रहना है, इसका बिल्कुल कलर चेंज हो जाएगा। देखिए इसे हमें कंटिन्यू चलाते रहना है। अगर इसे हम चलाते नहीं रहेंगे तो हमारी जो मिठाई का जो टेस्ट है बिल्कुल ही अच्छा नहीं आएगा, जल जाएगा तो स्वाद नहीं लगेगी हमारी मिठाई। इस तरीके से हमें इसे चलाते रहना है। ये देखिए हमारा बिल्कुल जो डो है बिल्कुल इस तरीके से तैयार हो जाएगा। देखिए कढ़ाई में देखिए बिल्कुल लगना शुरू हो चुका है। देखिए आप ये मत सोचिए कि ये नीचे से चल रहा है तो हमारा जो है टेस्ट अच्छा नहीं आएगा, इसके अंदर अच्छा सा टेस्ट भी आएगा। थोड़ा सा आपको शुरू शुरू में थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। इस तरीके से हमें इसे कंटिन्यू चलाते रहना है। बिल्कुल अच्छे से कलर चेंज हो जाएगा इसका। देखिए अभी थोड़ा सा कलर आपको दिख रहा होगा, बिल्कुल हल्का सा लाइट कलर। अब ये थोड़ा सा डार्क कलर हो जाएगा, इसे हमें चलाते रहना है कंटिन्यू। देखिए हमारा कलर भी बिल्कुल अच्छे से चेंज हो चुका है। देखिए बिल्कुल सूखा हो चुका है हमारा जो डो है बिल्कुल अच्छी तरीके से। देखिए मिठाई का इस तरीके से हमें कंटिन्यू से चलाते रहना है। देखिए इसे नीचे से आप खुरसते रहिए, इसका बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। ये देखिए बिल्कुल हमें इस तरीके से इसको चलाते रहना है। जब आपको लगे कि दाना दाना सा इसके अंदर दिखाई दे रहा है तो समझ लो ये बनकर तैयार हो चुका है हमारा। अब इसके अंदर जो हमने चाशनी बनाकर तैयार की थी वो हम डाल देंगे और अच्छी तरीके से हम इसे चलाते रहेंगे दूसरे हाथ से। इसे अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। चाशनी डालते ही इसके अंदर थोड़ी सी गांठें पड़ जाएँगी तो आप इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे। अगर आपकी गाढ़ी चाशनी होगी तो जो आपकी जो मिठाई है थोड़ी सी हार्ड बनकर तैयार होएगी मिठाई, तो इसलिए थोड़ी सी हमें चाशनी को थोड़ा सा चिपचिपा ही रखना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए देखिए कितना अच्छा सा सुंदर सा कलर आ चुका है हमारी मिठाई के अंदर। देखिए आप चाहो तो उसके अंदर कलर भी ऐड कर सकते हैं, मगर मैंने बिना कलर के ये बनाकर तैयार की है मिठाई। देखिए कितना सुंदर सा कलर आ चुका है। देखिए अब इसको हम कंटिन्यू से स्पैचुला से बिल्कुल चलाते रहेंगे जब तक इसके अंदर लम्स ना ख़त्म हो, जब तक हम इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे। ये देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा कि नीचे से हमारी जो है कढ़ाई के अंदर लगना शुरू हो चुका है। देखिए बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा इसके अंदर इस चीज़ का भी।
आप इसके अंदर कोई से भी ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं। मैंने ये बिना ड्राई फ्रूट के ये मिठाई बनाकर तैयार की है। इसे हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे। ये देखिए बिल्कुल स्पेचुला से हमें बिल्कुल इसे चलाते रहना है। देखिए कढ़ाई ने बिल्कुल छोड़ना शुरू कर दिया हमारे मिठाई के डो को। देखिए इस तरीके से हमें इसकी थिकनेस चाहिए। देखिए हमें इसे कंटिन्यू चलाते रहना है, इसे छोड़ना नहीं है बिल्कुल भी। ये हमारा जो डो है मिठाई का बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुका है। इसे हमें गरम गरम में ही सेट करना होगा। ये मैंने एक घर का ही नॉर्मल टिफ़िन ले लिया अपने बच्चे का। इसमें मैंने थोड़ा सा बटर पेपर लगा दिया है, थोड़ा सा इसमें ऑयल भी लगा देती हूँ। अच्छी तरीके से ग्रीस कर लेंगे हम। आप चाहो तो इसको, अगर आपके पास ये ना हो, टिफ़िन ना हो या कोई प्लेट में भी आप जमा सकते हैं मिठाई को। इस तरीके से हमने बटर पेपर को अच्छी तरीके से ग्रीस कर लिया है। और जो हमारा जो मिठाई का जो डो है हम इसमें डाल देते हैं। गरम गरम डो में ही हमें मिठाई को सेट करना होता है। अगर ठंडी हो जाएगा हमारा डो तो वो अच्छे से सेट नहीं होगी हमारी मिठाई। ये मैं अच्छी तरीके से स्पैचुला से इसे चारों तरफ से सेट कर दूंगी। अगर आपके पास कोई स्पैचुला ना हो तो आप इसे किसी गिलास से भी सेट कर सकते हैं पीछे की तरफ से। इस तरीके से हमें अच्छी तरीके से इसे सेट कर लेना है। देखिए बहुत ही आसान तरीके से ये सेट हो जाएगा। ये देखिए, ये देखिए बिल्कुल अच्छे से मैंने इसे सेट कर दिया है स्पैचुला से ही। चारों तरफ से देखिए इक्वल करना है हमें बिल्कुल। अब इसे मैं फ्रिज में आधे घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देती हूँ, जिससे हमारी जो मिठाई जो बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाए। मिठाई देखिए हमारी बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुकी है। मैं आपको टच करके भी दिखा रही हूँ। अब इसे हम चाकू से चारों तरफ से निकाल लेंगे। आसान तरीके से ये हमारी मिठाई जो है निकल कर तैयार हो जाएगी। जो हमने बटर पेपर लगाया था उससे आसानी से ये हमारी निकल जाती है मिठाई। अब इसे हम थोड़ा सा पलट देते हैं और थोड़ा सा हाथों से टैप कर देते हैं। अगर आपको लगे कि टिफ़िन से अच्छी तरीके से नहीं निकल रही तो आप इसे पाँच मिनट के लिए थोड़ा सा बाहर छोड़ दें तो ये अच्छे से निकल जाएगी। ये देखिए कितनी आसानी से निकल चुकी है। अब इसका हम बटर पेपर निकाल देते हैं। ये देखिए वाह कितने अच्छे से हमारी मिठाई सेट हुई है। देखिए मिठाई को सुंदर दिखने के लिए मैं इसमें सिल्वर वर्क लगा देती हूँ, जिससे हमारी मिठाई जो है बिल्कुल बाज़ार जैसी दिखेगी। मैंने थोड़ा सा जो उसकी जो थिकनेस थी थोड़ी सी मोटी रखी है, आप चाहो तो इसकी थोड़ी सी पतली भी रख सकते हैं। अब इसको हम कट कर लेते हैं मिठाई को। मैं इसे बिल्कुल बर्फ़ी के आकार की शेप दूंगी, आपको इसे भी शेप दे सकते हैं मिठाई को। कितनी आसानी से देखिए कट हो रही है। देखिए आप चाहो तो इसे दो या तीन घंटे के लिए भी सेट होने के लिए रख सकते हैं, मगर मैंने इसे आधे घंटे के लिए सेट होने के लिए रखा था। इसे मुझे थोड़ी सी बर्फ़ी जो है थोड़ी सी सॉफ्ट ही अच्छी लगती है, इसलिए मैंने इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में रखा था सेट होने के लिए। ये देखिए हम इसे अच्छे से कट कर लेते हैं। देखिए साइड से भी हम कट कर लेंगे अब इसको इस तरीके से। हम इसे मैंने अच्छी तरीके से कट कर लिया है। अब ये साइड से जो थोड़ा सा शेप दिख रही है वो भी हम कट कर लेंगे। मेरे बच्चों ने तो ये भी नहीं छोड़ा, उनको इतनी स्वादिष्ट लगी है हमारी ये मिठाई। मैं आपको उसका एक पीस निकाल कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी सॉफ्ट, मुंह में घुल जाने वाली हमारी ये मिठाई बनकर तैयार हुई है। देखिए कितनी स्वादिष्ट लग रही है दिखने में भी और खाने में भी, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आया हमारी मिठाई का। इसकी हम अब प्लेटिंग कर लेते हैं। लीजिए हमारी Diwali special mithai बनकर तैयार हो चुकी है। इसे हमने बेसन से बनाकर तैयार किया है। बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही टेस्टी हमारी ये मुंह में घुल जाने वाली मिठाई बनकर तैयार हो चुकी है। देखिए कितनी दिखने में जितनी सुंदर लग रही है उतनी खाने में हमारी टेस्टी मिठाई बनकर तैयार हो चुकी है। आप इसे दिवाली पे आपके घर में कोई भी गेस्ट आए तो आप उनको बनाकर खिला सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो नीचे लाइक का बटन है, उसे क्लिक कीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पे नए हो तो इसे सब्सक्राइब भी कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है। और हाँ, आपका एक लाइक मुझे बहुत ही मोटिवेट करता है। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। Bye, take care.